साथियों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से मेरे चैनल पर। और अब हम यहाँ पे कुछ और क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करेंगे। तो जैसा कि एक क्वेश्चन जो कि अभी हमने पिछले लेक्चर में मैंने आपको जो कि सेलेक्टेबल मार्कर के रिगार्डिंग हमने क्वेश्चन को सॉल्व किया था, तो वहाँ पे मुझे बस एक चीज़ आपको और दिखाना है कि एक क्वेश्चन जो रह गया था, हालाँकि ये जो क्वेश्चन था ये आपका डीबीटी 2022 का क्वेश्चन था, बट एक क्वेश्चन मुझे कल और मिला जो कि ये क्वेश्चन आईडी है, जो कि डिट्टो सेम क्वेश्चन है जो कि DBTJRF 2021 में पूछा गया है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल ये पर्टिकुलर पार्ट कितना इंपॉर्टेंट है, ये चार्ट कितना इंपॉर्टेंट है, अब आप ये समझ सकते हैं कि यहाँ से ये क्वेश्चन उठाते हैं। तो जो मैंने यहाँ पे चार्ट पेस्ट कर रखा है, प्रयास करिएगा कि इसको अच्छे से लर्न कर लीजिएगा, ठीक है। और जैसे कि नियोमाइसिन फॉस्फोट्रांसफरेज भी यूज किया जाता है, ठीक है, हाइग्रोमाइसिन फॉस्फोट्रांसफरेज यूज किया जाता है। तो नेक्स्ट टाइम हो सकता है कि ऑप्शन को चेंज करके या कुछ और भी चीजें वो आपसे पूछ सकते हैं। तो अगर हम इस क्वेश्चन की तरफ जाएं तो यहाँ पे कह रहा है कि which one of the following can be used as a selection marker for developing transgenic plant. तो वही कहानी यहाँ पर भी बनेगी। तो जो ऑप्शन आपका निकल कर आएगा वो आपका हाइग्रोमाइसिन फॉस्फोट्रांसफरेज निकल कर आएगा। बाकी चीजों के बारे में हमने ऑलरेडी पढ़ लिया है, और अगर आप इसमें ऑप्शंस भी जाएंगे तो भी beta galactosidase, glucuronidase, green fluorescent protein, ये सारे ऑप्शन जो हैं वो आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे उनके नाम। तो आप समझ सकते हैं कि DBTJRF का पेपर बनाने वाली एजेंसी कहाँ से क्वेश्चन डराइव कर रही है, ये भी आपको समझ में आ जाएगा। तो यहाँ पे इस पर्टिकुलर चार्ट को बहुत ही अच्छे से पढ़िएगा, लर्न कर लीजिएगा, ठीक है। और इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन जो यहाँ पर आपसे पूछा गया है कि increasing the agitation in reactor increases oxygen transfer primarily because. तो ये जो क्वेश्चन है आपका biotechnology जब आप पढ़ते हैं तो वहाँ पे जब आप इसका एप्लीकेशंस पढ़ते हैं या जहाँ पे आप, अ, रिएक्टर्स वगैरह में, अ, बनाते हैं, वहाँ से ये क्वेश्चन डराइव है। तो सबसे पहले इस पर्टिकुलर चीज को हम समझ लेते हैं कि ये कहाँ से कहानी आती है। तो जैसे कि क्या होता है कि अगर आप स्मॉल वॉल्यूम कल्चर्स जो होते हैं, अगर आप छोटे बहुत कम मात्रा में कल्चर करेंगे तो वो बहुत ज़्यादा आपको can not yield appreciable quantity of the product, यानी कि ऑब्वियस सी बात है कि आप अगर, अ, लैब में बैठे होंगे तो आप अगर देखेंगे तो आपके पास बीकर होगा या कुछ भी बहुत बड़े-बड़े कितने एम एल्स में आप कल्चर कर लोगे, कितना ज़्यादा पॉपुलेशन आप बना लोगे। लेकिन जब हम किसी लार्ज स्केल पर वो काम करते हैं तो हमको एक Bioreactor चाहिए होता है, ठीक है। To produce in the large quantity the development of the bioreactors होता है, जिसमें लार्ज वॉल्यूम 100 से 1000 लीटर तक हम उसमें क्या कर सकते हैं, ग्रोथ करा सकते हैं। Of the culture can be processed was required होता है। दस bioreactor can be thought of an vessels, एक बर्तन जैसा होता है इन विच रॉ मटेरियल जो भी आपके सेल्स के लिए आवश्यक होता है उसको स्पेसिफिक प्रोडक्ट में कन्वर्ट कर दिया जाता है, उसमें एंजाइम्स होते हैं, ये सारी चीजें वहां पे दी जाती हैं।
यूजिंग माइक्रोबियल प्लांट, एनिमल और human cells. A bioreactor provide the optimal condition, जो भी एक सेल्स को ग्रोथ करने के लिए ऑप्टिमल कंडीशन क्या चाहिए होता है, पीएच चाहिए होता है, टेम्परेचर चाहिए होता है, तो ये सारी चीजें वहाँ पे दी जाती हैं for achieving the desired product by the providing optimum growth condition. अब यहाँ पे टेम्परेचर होगा कुछ उसके लिए, कुछ पीएच सेट होगा, सबस्ट्रेट होंगे, साल्ट होंगे, विटामिन उसको चाहिए होगा और ऑक्सीजन जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज है, और इसी के इर्द गिर्द आपका क्वेश्चन था। तो कहने का मतलब है कि जब हम टेक्निकली टेक्नोलॉजी लेवल पर जब हम जाते हैं तो हमको एक Bioreactor चाहिए होता है, जबकि जब हम ब्रॉड लेवल पे किसी चीज़ का ग्रोथ करना चाहते हैं या किसी चीज़ का हम कल्चर करना चाहते हैं। तो यहाँ तक बात आपको समझ में आ गई होगी। अब यहाँ पर देखिएगा, यहाँ पे जो मोस्ट कॉमनली Bioreactor यूज किया जाता है वो आपका स्टीयरिंग टाइप होता है। ये याद रखिएगा, एग्जाम में आपसे पूछा जा सकता है कि सबसे कॉमन कौन सा है। तो मोस्ट कॉमनली जो हम यूज करते हैं वो आपका स्टीयरिंग टाइप होता है। ये दो टाइप के होते हैं, जैसा कि जो पहला आपका लगा हुआ है ये सिंपल स्टाइल्ड टैंक Bioreactor होता है। स्टेराइड स्टिर्ड इसको इसलिए बोलते हैं क्योंकि यहाँ पे एयर पास होती रहती है। थोड़ा सा इसका जो नीचे का सरफेस अगर आप देखेंगे तो ये आपका कर्व शेप्ड है, ठीक है। तो यहीं से ये वर वर्ड डिफाइन हुआ है। अगर हम इसके स्ट्रक्चर की बात करें तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि अब इस पर्टिकुलर चीज में क्या होगा, आपको एसिड बेस को मेजर करने के लिए आपको पीएच कंट्रोल चाहिए होगा, वो यहाँ पे लगा हुआ है। मोटर लगा हुआ है, फोम ब्रेकर लगा हुआ है। फोम ब्रेकर का मतलब क्या है, जैसे कि झाग, झाग क्या मतलब क्या होता है कि जब आप इसमें ग्रोथ कराएँगे तो चूँकि ये मूव करता है ना, जैसे कल्चर ब्रॉथ है तो ये इस डायरेक्शन में मूव कर रहा है, इस डायरेक्शन में मूव कर रहा है। तो जब ये मूव करते रहते हैं तो वहाँ पे एक ऑब्वियस सी बात है ना, किसी लिक्विड चीजों में अगर आप बहुत ज्यादा मूवमेंट करेंगे तो वहाँ पे एक फोम प्रोड्यूस होगा। तो उस फोम को ब्रेक करने के लिए यहाँ पे ये पर्टिकुलर अपरेटस लगा हुआ है। और यहाँ से क्या होता है कि पर्टिकुलर स्टेराइल एयर जो होती है वो पास आउट होती रहती है, राइट। लेकिन जो यहाँ पे इसका मॉडिफिकेशन करके जो स्पास्ड स्टाइल्ड टैंक Bioreactor बनाया गया है, जिसमें स्टेराइल एयर बबल्स जो होती हैं वो स्पास्ड करती जाती हैं, ठीक है। यहाँ पर क्या होता है कि वही सारी प्रोसेस होती है, बट नीचे से क्या होता है कि एयर को हम यहाँ पे देते रहते हैं, ठीक है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि जो इंक्रीज्ड यहाँ पे जो कहानी बनती है कि जो आपके बबल्स फॉर्म होते हैं, बहुत सारे यहाँ पे बबल्स होते हैं जो increases the oxygen transfer area को बढ़ाते हैं। और इसका जो अल्टीमेटली रीजन होता है क्या होता है कि surface area of the oxygen transfer जो होता है वो बढ़ जाता है, ठीक है। तो बस ये एक टेक्निकली चीजें थी जो जहाँ से क्वेश्चन यहाँ पे डराइव हुआ है। तो कुल मिला के आपको जो कहानी का सारांश है, कहानी का जो समरी है, वो आप ये समझ सकते हैं कि आपको Bioreactor चाहिए अगर बड़े पॉपुलेशन में आपको चीजों को ग्रोथ करना है। वो आपका दो तरीके का हो सकता है, स्टाइल टाइप होता है और स्पार्स टाइप होता है। स्पार्स में जो होते हैं ऑक्सीजन बबल्स के फॉर्म में आते हैं, और बबल्स के फॉर्म में जब आते हैं तो चूँकि आपने पढ़ा होगा ये फिजिक्स का लॉ कहता है, फिजिक्स में जब आप सरफेस टेंशन पढ़ते हैं, ठीक है, तो वहाँ पे पढ़ता है कि आपका जो ये बबल्स वगैरह होते हैं इनकी सरफेस एरिया बढ़ जाती है, जिससे ऑक्सीजन ट्रांसफर अच्छे से होता है। यहाँ पर ये पूरी मैकेनिज्म होती है और किसी भी चीज़ों को ग्रोथ करने के लिए हमको स्टेराइल कंडीशन चाहिए होती है जो यहाँ पे मेंटेन की जाती है, ठीक है। तो यहाँ पर जो आपसे क्वेश्चन यहाँ पे पूछा गया है, अगर आप देखिए यहाँ पे increase the agitation in the reactor increases oxygen transfer को करता है बिकॉज, तो यहाँ पर क्यों करता है ऑक्सीजन का ट्रांसफर, कैसे एजाइटेशन प्रोसेस में ये इंक्रीज हो जाता है, क्योंकि surface area of the bubble जो होते हैं वो इंक्रीज हो जाते हैं। तो स्पेसिफिक सरफेस एरिया जो होता है बबल का वो इंक्रीज हो जाएगा। तो 1313 जो क्वेश्चन आईडी है इसका 521 जो होगा इसका आंसर बनेगा। तो यहाँ तक बात आपको समझ में आ गई होगी और थोड़ा सा जाके इसको पढ़ लीजिएगा, कोई इसमें बहुत हाई फाई चीज़ नहीं है, ठीक है। तो हम यहाँ पे जो एजाइटेशन करते हैं वो क्या करता है, आपके सरफेस एरिया को क्या करता है, इंक्रीज करता है, ठीक है। तो यहाँ तक बात आपको समझ में आ गई होगी। अब यहाँ पे इसका थोड़ा मैंने एक्सप्लेनेशंस भी लगाया हुआ है कि स्टाइल टैंक रिएक्टर ये यूजुअली सिलेंड्रिकल होता है या कर्व्ड बेस होता है जो मैंने आपको दिखाया, facilitate the mixing of the reactor content, यानी कि जो ये कर्व्ड बेस होता है तो इससे क्या होता है कि बहुत आसानी से जो यहाँ पे ये मूवमेंट हो रहा है तो इससे क्या है आसानी के साथ ये मिक्स हो जाता है। The stir facilitate even mixing and oxygen availability throughout the bioreactor. ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है, एनसीईआरटी की ये लाइन है और ये बहुत क्वेश्चन एग्जाम में पूछा गया है कि स्टायरर क्या करता है। तो ये जो होता है पर्टिकुलर ऑक्सीजन की अवेलेबिलिटी को बनाए रखता है, ठीक है। Alternatively air can be bubbled throughout the reactor. If you look the figure closely you will see that the bioreactor has an agitator agitator system होता है, यही बात इन्होंने की थी। एंड ऑक्सीजन डिलीवरी सिस्टम बोलते हैं और एक फोम कंट्रोल सिस्टम होता है and a temperature control system, pH control system and sampling pot so that small volume of the culture can be withdrawn periodically. तो एजाइटेटर जो होता है वो कुल मिला के आपका क्या करता है, सरफेस एरिया को बढ़ाने के लिए यूज किया जाता है, ठीक है। तो ये चीजें आपको समझ में आ गई होंगी। बाकी इसमें कुछ बहुत बहुत खास चीजें नहीं है, बस आगे से याद रखिएगा कि ये Bioreactor क्या होता है, इसके अलावा कितनी इसकी कैपेसिटी है, क्या इसकी रिक्वायरमेंट है। दो टाइप का होता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट जो आपका होता है कॉमनली यूज किया जाता है वो आपका स्टीयरिंग टाइप का होता है और इसके अलावा दूसरा जो होता है वो आपका स्पार्स टाइप होता है। स्पार्स वाले में जो बबल्स के फॉर्म में जाते हैं जो ऑक्सीजन के सरफेस एरिया को बढ़ाते हैं। बाकी यहाँ पे मूवमेंट होता है, ठीक है, जो कि कल्चर ब्रॉथ्स वगैरह लगे होते हैं जो उसको मूव कराते हैं और इससे क्या होती है ऑक्सीजन थ्रू आउट अवेलेबिलिटी बनी रहती है। और यहाँ पर क्या होता है बबल्स के फॉर्म में ऑक्सीजन जो होते हैं वो रिलीज होते रहते हैं, ठीक है। तो यहाँ तक बात आपको समझ में आ गई होगी। और इसी तरीके से एक क्वेश्चन जो कि और है, ये आप देख सकते हैं कि जो पहला क्वेश्चन यहाँ पे फ्रेम लगा हुआ है, ये क्वेश्चन जो है ये आपका DBTJRF 2021 का क्वेश्चन है, ठीक है। और ये क्वेश्चन जो है ये आपका DBTJRF 2022 का क्वेश्चन है। तो किस तरीके से ये क्वेश्चंस को रिपीट करते हैं वो भी इंपॉर्टेंट चीज़ है। हालांकि ये क्वेश्चन कह सकते हैं कि आप ये इम्यूनोलॉजी का है, हालांकि इस पर्टिकुलर चीज़ को मैंने आपको नहीं पढ़ाया है, बट अब यहाँ पे आया है तो इसको समझ लीजिए कि कह रहे हैं कि सिंगल चेन वेरिएबल फ्रेगमेंट बनाए जाते हैं जो कि फ्यूजन प्रोटीन होते हैं, ये किसके बने होते हैं। तो होता क्या है कि सिंगल चेन वेरिएबल फ्रेगमेंट, तो सबसे पहली बात है यहाँ पे वेरिएबल फ्रेगमेंट का नाम आ गया है, तो ये स्पष्ट है कि चूंकि आपने पढ़ा था कि एंटीबॉडीज का स्ट्रक्चर इस तरीके से वाई शेप्ड होता है, यही तो होता है, हैवी चेन होती थी, लाइट चेन होती थी, यही स्टोरी यहाँ पे होती थी। और वेरिएबल जो होता था यही आपका क्या करता था, एंटीजन से बाइंड करता था, ठीक है, ये इस तरीके से आप कह सकते थे। तो यहाँ पे वेरिएबल जो है ये हैवी चेन का है और वेरिएबल जो है ये एक आपका लाइट चेन का है। इस तरीके से मोर और लेस आपका स्ट्रक्चर होता था। तो जब हम फ्यूजन प्रोटीन का फॉर्मेशन करते हैं तो चूंकि मेन काम तो हमारा वेरिएबल कर रहा था जो एंटीजन से बाइंडिंग कैपेसिटी रखता है, तो हम क्या करते हैं कि जो भी आपके वेरिएबल रीजन है, चाहे वो हैवी चेन का हो या लाइट चेन का है वेरिएबल रीजन हो, इसको हम क्या करते हैं आइसोलेट कर लेते हैं और किसी एक लिंकर प्रोटीन से, समझ रहे हैं, मतलब चूंकि इसको हम क्या करते हैं, ऑब्वियस सी बात है अगर इसको आइसोलेट किया तो इसको जोड़ना भी पड़ेगा, तो इसको यहाँ पर क्या करते हैं किसी भी लिंकर प्रोटीन से हम क्या कर देते हैं, फ्यूजन प्रोटीन कह लीजिए या लिंकर कह लीजिए या फ्यूजन प्रोटीन कह लीजिए, उससे हम जोड़ देते हैं और ये वाला पार्ट जो होता है इसको रिमूव कर देते हैं, कांस्टेंट रीजन वाला, ठीक है। तो ये एप्लीकेशन होता है, ये तरीका होता है सिंगल चेन वेरिएबल फ्रेगमेंट बनाने का। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, दो बार रिपीट हुआ है। तो यहाँ पे देख लीजिए आपका ऑप्शंस क्या दिया है। तो एफसी रीजन नहीं भैया, एफसी रीजन तो हम हटा देते हैं, केवल और केवल variable high heavy chain light chain नहीं, दोनों के ही हैवी चेन और लाइट चेन को जोड़ते हैं by the flexible linker region से। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट था, यहाँ पे 5361 इसका करेक्ट आंसर आपका बनेगा। इसके अलावा जो आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है जो कि 2022 में यही क्वेश्चन को रिपीट किया है, यहाँ पे सिंगल चेन वेरिएबल फ्रेगमेंट बोला था, यहाँ पे short chain variable fragment of the antibody are composed of, तो हैवी चेन, वेरिएबल रीजन और लाइट चेन। तो आप देख लीजिए कांस्टेंट रीजन जहाँ पे होगा उसको आप हटा दीजिए, एफसी रीजन जहाँ पे होगा उसको आप हटा लीजिए, कॉम्प्लीमेंट्री डिटरमाइनिंग रीजन भी हम नहीं रखते हैं, केवल वेरिएबल रीजन्स हम रखेंगे जो कि हैवी चेन और लाइट चेन होगा। तो यानी कि इस पर्टिकुलर क्वेश्चन में जो करेक्ट आंसर आपका निकल कर आएगा वो आपका 2735 निकल कर आएगा। तो यहाँ तक बात आपको समझ में आ गई होगी, बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज है और इसमें कुछ ऐसी खास बात नहीं थी। सिंगल चेन वेरिएबल फ्रेगमेंट्स हम बनाते हैं, ठीक है, फ्यूजन प्रोटीन जिसको बोलते हैं या एंटीबॉडी ऑफ एंटीबॉडी का किस पार्ट से बना होता है, तो ये आप याद रखिएगा, ये आपके वेरिएबल रीजंस का हम यूज करते हैं और दोनों ही वो आपके हैवी चेन और लाइट चेन का लेते हैं, कांस्टेंट रीजन से हमको नहीं मतलब होता है, ठीक है। तो यहाँ तक बात आपको समझ में आ गई होगी। इसके अलावा जो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है इसको भी देख लेते हैं लगे हाथ कि which one of the following method of controlling microbial contamination is the least preferred in the food processing. यानी कि जब हम फूड इंडस्ट्री में फूड बना रहे होते हैं, फूड प्रोसेसिंग कर रहे होते हैं, तो किसको अगर हमें, चूंकि ऑब्वियस सी बात है कि हमें एक प्योर फॉर्म में उसको रखना है, कोई भी माइक्रोबियल कंटामिनेशन ना होने पाए, तो हम कंटामिनेशन को रोकने के लिए, जैसे आपको पता होगा कि हम पाश्चराइजेशन, आपने बहुत ही अच्छे से पढ़ा होगा पाश्चराइजेशन, लुइस पाश्चर साहब ने इसको बताया था।
जिसमें हम पाश्चराइजेशन मिल्क करते हैं, हाई टेम्परेचर पे इसको हीट करते हैं, जिससे क्या होता है, पाश्चराइज, पाश्चराइज मिल्क, याद आया? तो पाश्चराइजेशन तो हम माइक्रोबियल कंटामिनेशन को करने के लिए, दूर करने के लिए हम पाश्चराइजेशन का यूज करते हैं, तो इस पर तो आपको टिक ही नहीं करना है। इसके बाद बहुत सारे हम प्रिजर्वेटिव भी आजकल आपने देखा होगा कि जो माइक्रोबियल से बचाने के लिए, इवन आपके जो भी घरों में भी सामान आते हैं उसमें अगर आप कोई भी, अगर उसके कंपोनेंट्स को अगर आप पढ़ेंगे, मान लीजिए कि अगर आपने दूध, दही, लस्सी जो अगर आप अमूल वगैरह से मंगाते हैं या अगर आप कहीं से भी मतलब कोई भी चीज़ अगर आप बाय करते हैं, तो अगर आप उसको चीज़ों को अगर आप पढ़िएगा एक बार ना, तो आपको वहाँ पे कोई ना कोई प्रिजर्वेटिव, फूड प्रिजर्वेटिव दिया जाता है, ठीक है। और ये आपका एक होमवर्क है, गूगल पे सर्च कर लीजिएगा, फूड प्रिजर्वेटिव्स के नाम पढ़ लीजिएगा, ठीक है, कि कौन-कौन से फूड प्रिजर्वेटिव एजेंट होते हैं, ठीक है। तो हो सकता है कि नेक्स्ट टाइम आपसे पूछ लिया जाए कि which one of the following is the food preservative agent, ठीक है। तो ये पर्टिकुलर चीज़ जो है ये आपका होमवर्क है और हर चीज़ मतलब आपको भी एफर्ट करना होगा और इन चीज़ों को ध्यान रखिए, जो कहा जा रहा है उसको बहुत ही शालीनता के साथ, बहुत ही सीरियसनेस के साथ उस कार्य को करिए। यहाँ पर जो आप तीसरा जो प्रोसेस होता है, जो आप लेबोरेटरी मेथड में आप बहुत ही आसानी से देखते हैं, ऑटोक्लेव करना, ठीक है। ये भी मेथड जो होता है वो यूज़ किया जाता है, लेकिन जो हम ड्राई हीट, जो कि बहुत पुराने ज़माने में होता था कि हीट कर दीजिए फिर उसके बाद चीज़ें चलेंगी। इवन अगर आप, आप, अगर आप अपने घरों में भी देखिए कि अगर माइक्रोबियल कंटामिनेशन अगर आपके ड्राई हीट करने से या हीट करने से, अगर दूध को आप उबालते हैं तो कितने देर तक गर्मियों में चलता है, आखिरकार कुछ देर बाद वो खराब हो जाता है, यानी कि उसमें कंटामिनेशन आ गया, ठीक है। तो यानी कि हम इस प्रोसेस को हम बहुत ही लीस्ट यूज किया जाता है या कह सकते हैं कि बहुत ही नेग्लेक्ट फॉर्म में अब इसको हम यूज करते हैं, ठीक है। तो पाश्चराइजेशन तो बहुत ही फेमस मेथड है जिसका यूज किया जाता है। पाश्चरीकृत दूध आपने पढ़ा होगा, प्रिजर्वेटिव यूज किए जाते हैं, ऑटोक्लेव किया जाता है, ठीक है, लेकिन ड्राई हीट जो होता है वो नहीं किया जाता है। तो इस वजह से इस पर्टिकुलर क्वेश्चन का जो राइट आंसर आपका निकल कर आएगा वो आपका 5503 निकल कर आएगा, जो कि आप इस ऑप्शन में यहाँ पे देख सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ तक बात आपको समझ में आ गई होगी। आज हमने कुछ अच्छे क्वेश्चंस को सॉल्व किए हैं। तो जो चीजें आपको यहाँ से समेट कर जाना है, पहली चीज तो आपको फूड प्रिजर्वेटिव एजेंट्स जो कि आपका होमवर्क दिया है सर ने, आप इसका नाम याद रखेंगे। बाकी लगे हाथ आप पाश्चराइजेशन भी थोड़ा सा पढ़ लीजिएगा कि इसकी पूरी प्रोसेस क्या होती है, ऑटोक्लेव भी पढ़ लीजिएगा एक बार गूगल पे सर्च करके कि इसमें क्या मेथड्स होते हैं। इसके बाद हमने वेरिएबल चैन फ्रेगमेंट्स वाली स्टोरी आपको बता दी है, इसमें भी आपको कोई सम, कोई समस्या नहीं आएगी, ठीक है। और tank reactor bio agitator system जो कि यहाँ पे लिखा हुआ है, एजिटेटर सिस्टम होता है जो क्या करता है, ऑक्सीजन के सरफेस एरिया को इंक्रीज करता है और इसके अलावा जो स्टाइल फैसिलिटेट करता है oxygen availability throughout the bioreactor. ये बहुत ही इंपॉर्टेंट लाइन है, बहुत बार ऐसे क्वेश्चंस जो हैं वो नीट के एग्जाम में पूछे गए हैं, तो इसको इग्नोर मत करिएगा, इसको याद करके जाइएगा।
ठीक है, जो मोस्ट कॉमनली आपका यूज किया जाता है वो आपका स्टिरिल्ड स्टिरिंग टाइप्स का होता है, और इसके अलावा दूसरा जो आपका होता है वो आपका स्पार्च टाइप होता है। बाकी इस कहानी जो होती है कुछ भी नहीं जानते हैं, तो बस हम इतना जानते हैं कि ऑक्सीजन के सरफेस एरिया को जो होते ही है वो बढ़ा देता है, जो बबल्स होते हैं। ठीक है, तो यहाँ तक ये स्टोरी आपको क्लियर हो गई होगी। बाकी इसके अलावा हमने ट्रांसजेनिक मार्कर में कौन से हम सिलेक्शन मार्कर का यूज करते हैं इस बात को भी हमने बहुत ही अच्छे से समझ लिया है। तो आशा है कि ये वाला पार्ट भी आपको काफ़ी अच्छे से समझ में आ गया होगा, काफ़ी अच्छे से आप पढ़ाई कर रहे होंगे। ठीक है, और किसी भी तरीके की अगर आपको कोई समस्या होती है तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए। बाकी पर्टिकुलर वीडियो अच्छा लगे उस पर भी बताइए, अपनी प्रतिक्रिया रखिए। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट इन्फॉर्मेशन के साथ। Thank you very much.